Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों बात आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, और वो है दोस्तों किसी भी chiz ko chunese current kyo lagta hain। तो दोस्तों आपने भी ये लाइफ में कभी ना कभी एक्सपीरियंस किया रहेगा कि कभी किसी दिन आप कोई चीज़ को छू लेते हैं, यानी अगर आप पकड़ लो दरवाजे का नॉब यानी फर्नीचर या फिर कोई भी चीज़ आपके घर में है, आप किसी चीज़ को छू लेते हो और आपको एक थोड़ा सा ऐसे स्पार्क यानी थोड़ा सा ऐसे शॉक जैसे current जैसे लगता है दोस्तों, वहाँ पे आपको स्पार्क भी दिखता है, थोड़ा सा एक ठिंगी पड़ती है दोस्तों। तो ये सब होता क्या है इसके बारे में आज हम आपको एकदम सरल लैंग्वेज में बताने वाले हैं। और दोस्तों अगर आप कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो हो सकता है क्वेश्चन आपको इंटरव्यू में एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये जानकारी आप सब जानकारी जो है अच्छे से याद करके रखो। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि होता क्यों है। तो दोस्तों इसके पीछे एक बहुत बड़ा साइंटिफिक रीज़न है, एक साइंटिफिक principle है, वो आज हम आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में बताएंगे। तो दोस्तों आपको पता ही हुआ कि ये दुनिया में कोई भी चीज़ जो है वो एटम से बनी है और एटम में दो चीज़ें होती है दोस्तों, एक्चुअली तीन चीज़ें होती है, लेकिन यहाँ पे दो चीज़ों का काम है। तो दोस्तों एटम में दो चीज़ें जो होती है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो निगेटिवली चार्ज होते हैं और प्रोटॉन्स जो होते हैं दोस्तों वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। तो दोस्तों कभी-कभी हमारे बॉडी में क्या होता है दोस्तों, जो इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं जो निगेटिवली चार्ज होते हैं उनकी जो संख्या रहती है वो बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि यूजुअली ये संख्या जो है वो एकदम बैलेंस रहती है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि ये जो संख्या है वो बढ़ जाती है। इसकी वजह से ये जो निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स जो है वो क्या करते हैं दोस्तों, वो कोशिश करते हैं कि वो पॉजिटिव इलेक्ट पॉजिटिव प्रोटॉन जो है उनकी तरफ जाने का। तो ये बहुत सारी हलचल यानी बहुत सारी मूवमेंट आपके बॉडी में पैदा करते हैं। तो आप कभी किसी चीज़ के पास जाते हो, उसे Touch भी नहीं करते हो, एकदम पास में जाते हो, तभी भी आपको ये स्पार्क दिखाई देगा और आपको एकदम हल्का सा current जैसे लगेगा। आपको लगेगा अरे भाई ये क्या हो रहा है ऐसे मेरे साथ। और आपने कभी-कभी ये भी देखा होगा सोते टाइम पे भी अगर आप चादर वगैरह अगर आप आपके आप आपके ऊपर ओढ़ लेते हो तो वो भी आपको देखा रहेगा आपने दोस्तों, लाइट जब बंद रहती है तो उसमें से भी थोड़ी थोड़ी बारीक जो है स्पार्क आती है जब भी आपकी जो बेडशीट है किसी और चीज़ के साथ आपकी रब होती है। तो ये भी principle उसी के साथ काम करता है। तो दोस्तों अभी बात करेंगे इसका कुछ डिसएडवांटेज है आपके बॉडी पे, इससे कुछ होगा। तो दोस्तों अगर बात करें तो इसे कहा जाता है दोस्तों static electricity या फिर static current भी कहा जाता है दोस्तों। और ये static electricity जो पैदा होती है, जो स्पार्क वगैरह पैदा होता है दोस्तों, उससे आपको कोई भी खतरा नहीं है, आपको कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये एकदम ऐसे फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए होता है और उसका जो झटका रहता है, उसका जो वोल्टेज वगैरह की अगर हम बात करें बहुत कम रहता है दोस्तों, एकदम फ्रैक्शन रहता है दोस्तों, जिससे आपको कोई भी खतरा नहीं है। उल्टा आप ये कर सकते हो, ये जो चीज़ आपके साथ होती है उसको एंजॉय कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि आपको ना ही इस इससे आपके बॉडी पे कोई खतरा है और ना ही आपके कोई हार्ट बीट वगैरह इससे बढ़ते हैं। तो एकदम नॉर्मल चीज़ है दोस्तों, ये हर किसी के साथ होती है, क्योंकि इसके पीछे एक साइंस का principle काम करता है और ये हमेशा होता रहेगा। जब भी इलेक्ट्रॉन्स की जो आबादी है, जो संख्या है दोस्तों, वो आपके बॉडी में बढ़ेगी या फिर किसी भी चीज़ में बढ़ेगी तो वो ऑब्वियसली पॉजिटिव जो प्रोटॉन्स होते हैं उनकी तरफ जाने की कोशिश करेंगे, बैलेंस करने की कोशिश करेंगे और ये मूवमेंट की वजह से ये हमेशा होता रहेगा। तो इसके पीछे दोस्तों आपको कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं, ये तो आम यानी ऐसे समझ लो कि ये आपसे रूटीन की बात है दोस्तों, कभी ना कभी होता रहेगा। और एक चीज़ ये और दोस्तों कि ये जो चीज़ है दोस्तों आपको ये ठंडी के सीज़न में यानी विंटर के सीज़न में ज़्यादा दिखाई देगी, क्योंकि दोस्तों विंटर के सीज़न में वेदर जो है वो ड्राई रहता है दोस्तों और आपकी स्किन थोड़ी सी सेंसिटिव भी हो जाती है। आपने देखा होगा ठंडी की सीज़न में अगर हमें कुछ चीज़ लगती है तो थोड़ा ज़्यादा झट ऐसे पेन होता है दोस्तों। तो ये ज़्यादातर ठंडी के सीज़न में ही आपको ऑब्जर्व करने को मिलेगा। समर यानी गर्मी में तो आपको कभी ये होगा ही नहीं दोस्तों, क्योंकि बहुत रेयर ओकेजन में हुआ। तो दोस्तों यही सारी जानकारी थी जो आज हमने आपके साथ शेयर की। आपको अभी अच्छे से पता चल गया होगा कि इसके पीछे क्या रीज़न है और आपको चिंता करने की ज़रूरत है या नहीं। तो बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इसके अलावा हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल Knowledge शेयर किया है। ये सारा Knowledge आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। हमने टेक्नोलॉजी से लेकर हेल्थ तक और जीके से लेकर current अफेयर्स तक बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो तो हमने आपके साथ कुछ ऐसी वेबसाइट्स भी शेयर की है जिन पे आप काम करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हो और वो भी घर बैठे। तो दोस्तों हमारे वीडियोस रेगुलरली देखते रहो, हमारे वीडियोस को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर घर बैठे मिलती रहेगी और वो भी एक ही चैनल से। तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग Knowledge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.